नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। ममता बनर्जी की तरफ से अब ऐसा सूत्र के हवाले से खबर आ रही है कि अब वो Congress को सीधा सीधा संदेश देने वाले हैं। ममता दीदी की तरफ से संदेश अगले कुछ दिन में जा सकता है और वो Congress को सीधी बात करने वाली हैं कि देखिए, आप कम्युनिस्ट या टीएमसी, सीपीआईएम या टीएमसी, इनमें से किसी एक को चुन लो, दोनों आपके साथ नहीं रह सकते। अभी तक वर्बली भी ममता दीदी बोल चुकी है, लेकिन अब कह रहे हैं कि अब अधिकृत रूप से ममता दीदी इसको फाइनल करने वाली हैं कि भाई दोनों का साथ तो आपको नहीं मिलेगा। INDI एलाइंस में यदि आप टीएमसी को चाहते हैं तो आपको सीपीआईएम को मना करना पड़ेगा। अब Congress के सामने समस्या यह है कि वो सीपीआईएम को यदि मना करता है तो पूरी एक टूल किट चलाने वाले जो लोग हैं तो उनसे अलग हो जाएंगे। और फिर चाइना का क्या होगा? सपोर्ट तो चाइना से आ रही है, वो चाइना वाली सपोर्ट रुक सकती है। केरल में क्या होगा? तो ये जो असर पड़ने वाला है, इसके कारण लगता है कि Congress सीपीआईएम को अलग तो नहीं करेगी, तो ममता दीदी को अलग करेगी, करना तो नहीं चाहती है। जैसा उन्होंने सोचा कि arvind kejriwal को साथ लेके चलते रहे, arvind kejriwal जी ने थोड़ा सा जो दिल्ली में सेवा विधेयक बिल था उसको लेकर के थोड़ी बात की कि भाई मुझे सपोर्ट करो वरना मैं तो अलग चला जाऊंगा। तो Congress ने सपोर्ट किया, लेकिन उसके बावजूद क्या हुआ, arvind kejriwal जी ने तो अपनी डफली, अपना राग अलग शुरू कर दिया है। राजस्थान में कई सभाएं कर दी, छत्तीसगढ़ में कई सभाएं कर दी, और उन सभाओं में Congress के अलग कर दी, क्योंकि वहां सरकार तो Congress की है, लड़ाई किससे है? Congress से। तो सीधा रैली कर रहे हैं और वो वहां की योजनाओं पर सवाल उठा रहे हैं, स्कूल के हालत पर सवाल उठा रहे हैं, अस्पताल की व्यवस्थाओं पर सवाल उठा रहे हैं। तो एक तरह से आम आदमी पार्टी ने घोषणा भले ही ना करी हो, लेकिन उन्होंने दिखा दिया कि भाई हमारा तो रास्ता बिल्कुल क्लियर है, आप अपने मुंह से कह दो मत कह दो, हम मीटिंग में आते रहेंगे, मंच पे आते रहेंगे, करना हमें वो है जो हमें हमने सोचा है। तो आम आदमी पार्टी अपने तरीके से राज्यों के चुनाव में भी उतर रही है। चौबीस के चुनाव के लिए सीट शेयरिंग की बात आएगी, वो अभी दूर की कौड़ी है। इनको लगता है पहले, इसके पहले तो एकजुटता दिखा देते हैं, फिर उसके बाद देखेंगे कि कौन अपने को सबसे मजबूत नेता दिखाएगा। लेकिन ममता बनर्जी इसका इंतजार करने के मूड में नहीं दिखाई दे रही हैं और ऐसा सूत्रों से पता चल रहा है कि वो सीधा सीधा बात करने वाली हैं Congress से भी सीट शेयरिंग को लेकर। Congress की जहां बात करें, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, Congress दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में आपको पच्चीस सीटों पर सिमटती दिखाई देगी। और उसका कारण बता रहा हूं।
पश्चिम बंगाल में बयालीस लोकसभा की सीटें हैं। जो सूत्र बता रहे हैं, ममता दीदी ने कहा है Congress को पाँच सीटें दे सकते हैं। बिहार आ जाइए, आरजेडी जेडीयू गठबंधन है, दोनों अपने अपने लिए लड़ रहे हैं, लेकिन जो सूत्र हैं वो कहते हैं चालीस में से ये जो दोनों लोग हैं आरजेडी जेडीयू, ये कहते हैं Congress को पाँच सीटें दे सकते हैं। उत्तर प्रदेश आ जाइए, सबसे ज्यादा सीटें देने वाला अस्सी सीट हैं, लेकिन अस्सी सीट में समाजवादी पार्टी भी Congress को यही कहने वाली है कि पाँच सीटें हम आपको दे सकते हैं, बाकी नहीं। स्थिति आज आप देख लीजिए, सिंगल डिजिट Congress के लिए चल रहा है। और इसी तरह आम आदमी पार्टी पंजाब में भी तेरह सीटें हैं, Congress के लिए पाँच केवल देने को तैयार हो सकती है, ऐसा सूत्र कहते हैं, चार पांच छह। और दिल्ली, दिल्ली में तो कतई नहीं, आम आदमी पार्टी ने घोषणा कर दिया है सातों सीटों पर हमारा कैंडिडेट उतरेगा। Congress ने भी कह दिया है, Congress नेताओं ने, हम भी सातों सीटों पर उतरेंगे। तो कुल मिलाकर अब जो स्थिति चल रही है इसमें, अब अगली जो बैठक इन्होंने तय करी, अभी आपको बता दूं, इन्होंने घोषणा कर दी थी कि मध्य प्रदेश में क्योंकि चुनाव है विधानसभा का, INDI एलाइंस ने घोषणा कर दी थी, जिसके बाद आपने देखा दिल्ली की बैठक जो हुई थी शरद पवार जी के घर पर, वो कोऑर्डिनेट कमेटी जो बैठी थी, तेरह चौदह सदस्य मिलकर बैठे थे, वो कोऑर्डिनेटर कमेटी जो थी उसका, उसकी घोषणा थी कि हमने साहब तीन मुद्दे तय किए हैं। एक उन्होंने मुद्दा तय किया था पत्रकारों के बहिष्कार का, उसकी भी हवा नीतीश कुमार ने निकाल दी। उन्होंने कह दिया मैं तो पत्रकारों के साथ हूं, मुझे नहीं पता किसने क्या घोषणा करी। अब आप समझते हैं एक सीएम को क्या ये नहीं पता होगा कि कोई ऐसी घोषणा हुई है। जिस दिन मीटिंग समाप्त हुई थी दिल्ली में, उसी दिन INDI एलाइंस के सारे नेताओं को पता लग गया कि आज की मीटिंग में एजेंडा क्या था और वहां फैसला क्या हुआ है। तो नीतीश कुमार को अच्छे से पता है कि इन्होंने पत्रकारों के बहिष्कार का फैसला लिया है, और वो चौदह पत्रकारों की लिस्ट आई, लेकिन नीतीश कुमार ने उनके एजेंडे की हवा निकाल दी। उन्होंने कहा मैं तो पत्रकारों के साथ हूं, पत्रकार को अपनी बात कहने की आजादी है, प्रश्न पूछने की आजादी है, और ये तो बहुत गलत है। यानी Congress का जो कदम है, या जो उसमें आम आदमी पार्टी भी थी, शरद पवार भी थे, इन्होंने मिलकर के दिल्ली में बैठक में तय किया था। तो इसका मतलब नीतीश कुमार ने तो दिखा दिया कि आपका जो फैसला हो भाई मैं उसके साथ नहीं हूं। दूसरा फैसला क्या था, जनसंख्या की हम वो जो है जातिगत गणना कराएंगे। ममता दीदी ने खुलकर मना कर दिया, हम इसके साथ नहीं है, अभी तो आने दो उनको, फिर बताएंगी वो। दूसरे मुद्दे की हवा निकल गई। तीसरा मुद्दा क्या है, तीसरा मुद्दा कहते हैं साहब भोपाल में रैली करेंगे, ज्वाइंट रैली होगी। अब Congress की इच्छा थी ये, क्योंकि मध्य प्रदेश में चुनाव है, वो चाहते थे कि एक ज्वाइंट रैली हो जाए INDI एलाइंस की, सारे नेता वहां भाषण दें, एक मैसेज चला जाए हर जाति हर वर्ग को। लेकिन आपको बता दूं, जो सूत्र बता रहे हैं कि कमलनाथ ने यह कह दिया कि यहां आ मत जाना, अगर तुम यहां आए तो यहां सारी हिंदू वोट कट जाएगी, क्योंकि INDI एलाइंस का मतलब है डीएमके का उदयनिधि स्टालिन भी उस पर होना, उदयनिधि स्टालिन का वहां होना, इसका मतलब है वो व्यक्ति का होना जो कह रहा है कि मैं सनातन की समाप्ति करूंगा। हमारा लक्ष्य ही है सनातन की समाप्ति। अब डीएमके का लक्ष्य है सनातन की समाप्ति, हिंदुत्व की समाप्ति, और वो करेंगे भोपाल में रैली, तो भारतीय जनता पार्टी को बैठे बिठाए एक मुद्दा मिल जाएगा। देखो भाई, ये हैं लोग जो रैली में आए हैं, यही कह रहे थे सनातन की समाप्ति, और इसको भारतीय जनता पार्टी फिर एक बड़ी तेजी से घुमा भुना सकती है और उसका असर मध्य प्रदेश के चुनाव पर नेगेटिव पड़ेगा। और इसीलिए Congress के ही वहां के नेताओं ने, कमलनाथ ने साफ साफ मना कर दिया, भाई यहां मत आओ, हाथ जोड़ दिए। तो समझिए कौन सा मुद्दा तय हुआ। दिल्ली की बैठक में तय किए गए हर मुद्दे, उनकी हवा निकल गई। तो उस बैठक का क्या हुआ फिर? राघव चड्ढा ने जो मीडिया को बात कही, इसका तो मतलब कुछ रहा नहीं। भाई आपके सारे तीन मुद्दे, तीनों तीनों की हवा निकाल दी, इसका मतलब INDI एलाइंस की बैठकों का मतलब क्या है? सीट शेयरिंग पे आप बात नहीं करोगे, किसके साथ कौन मिलकर के लड़ेगा इस पर बात नहीं करोगे। तो कुल मिलाकर के ये दिख रहा है कि ये केवल नाटक नौटंकी इनकी चल रही है, होना हवाना कुछ नहीं है। और इसमें जो अब सीधे सीधे बात करने वाली हैं, एक तरह से आम आदमी पार्टी ने अपना अलग डिसीजन ले लिया, वो तो राज्यों के चुनाव में भी एक्टिव है, अपनी रैली कर रहे हैं, वो राजस्थान में रैली करते हैं, केजरीवाल सब जगह कर रहे हैं, आम आदमी पार्टी के झंडे तले बैनर लगे हुए हैं, केजरीवाल के फोटो लगे हुए हैं, वहां सभाएं चल रही हैं। अब फैसला INDI अलायंस के बाकी दलों को करना है कि भाई वो केजरीवाल को कहेंगे क्या नहीं, क्या आप भाई अलग मत चलो, सबको संयुक्त लेके चलो। ऐसा राज्य के चुनाव में तो दिखाई नहीं दे रहा। कोई कहता है साहब राज्यों के चुनाव में इन्होंने कहा है कि चलिए राज्य के चुनाव में ये लागू नहीं करेंगे, लेकिन जब लोकसभा के चुनाव आएंगे उस समय ये INDI अलायंस मिलकर के सीट शेयरिंग पर बात करेगा। राज्यों के चुनाव अपने अपने तरीके से लड़ लेते हैं। इसका मतलब आप ये कह रहे हो कि राज्यों में भले ही भाजपा की सरकार बन जाए, लेकिन Modi को हटाने के लिए 24 में हम एकजुट हो जाएंगे। बढ़िया है, BJP के लिए अच्छा है, क्योंकि Modi को 24 में तो आप हरा नहीं पाओगे। राज्यों में अलग अलग लड़ लो तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीसगढ़ में भी आराम से बन जाएगी, राजस्थान में भी और मध्य प्रदेश में भी, तेलंगाना में भी बनवा दो। तो कुल मिलाकर के जो दिखाई दे रहा है वो हमें दिखाई दे रहा है। अब इस पर बिल्कुल सीधा सीधा आम आदमी पार्टी ने निर्णय लिया, ममता बनर्जी की तरफ से अब क्लियर कट बात होने वाली है और अब देखना है कि Congress इसका कैसे जवाब देती है और इस समस्या का समाधान वो क्या सोचती है कि ममता बनर्जी को कैसे साथ लेके चलेंगे। अंत में फिर मैं एक बार फिर से कहूंगा, कि ये तीसरा गठबंधन बनना ही है जिसमें Arvind Kejriwal ममता दीदी के साथ होंगे। और नीतीश कुमार के लिए समस्या है कि नीतीश कुमार ने जिस दिन फैसला किया छोड़ने का, उसी दिन उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी खाली पड़नी करनी पड़ेगी, क्योंकि लालू प्रसाद यादव तो एक तरह से कमिटमेंट कर चुके हैं कि वो तो Rahul Gandhi को ही प्रधानमंत्री बनाएंगे। तो लालू प्रसाद यादव उसी दिन कह देंगे भाई कुर्सी खाली कर। और इसलिए नीतीश बाबू अभी मौन होकर के इधर उधर की बातें कर रहे हैं, मुझे तो पता नहीं है मीटिंग में क्या हुआ है। अब जो बयान उन्होंने दिया है कि मैं पत्रकारों के साथ हूं, क्या Congress इस पर कुछ कह रही है उनको कि हाँ भाई तुमने ऐसा बयान क्यों दिया जब हमने बैठक में फैसला कर लिया कि हमें पत्रकारों का बहिष्कार करना है, आप कैसे कह रहे हो पत्रकारों के मैं साथ हूं। कुल मिलाकर इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो ये दिखाई दे रहा है कि INDI alliance ये तो खत्म, और राज्यों के चुनाव में अगर ये नेता इस तरह से ही लड़ते हैं तो इसका भी फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। और आपको देखो जो वहां पर छत्तीसगढ़ में Congress के अंदर भी टूट के आसार दिखाई दे रहे हैं, यानी जहां सोच रहे थे कि BJP की सरकार नहीं बनेगी वहां भी बनने के आसार अब दिखाई दे रहे हैं छत्तीसगढ़ में भी, क्योंकि वहां जो सिंहदेव हैं वो अब वहां मुखर होकर के Modi जी की तारीफ करते हुए दिखाई दिए। इसी से आइडिया लग रहा है कि अब उनकी इच्छा जागृत हुई होगी और वहां ये हो सकता है कि वो कुछ गुट लेकर के आए तो भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट से मुख्यमंत्री भी बन जाए, ये चांस उनके लिए है। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने की उम्मीद अब छत्तीसगढ़ में भी दिखाई दे रही है और यही है INDI एलाइंस में फूट। वंदे मातरम।